next बच्चो मारे पास water carry system की water carry system के तुरू हम अपने CVS को कैसे dispose कर सकते हैं in this system the waste are get mixed and sufficient quantity of the water by flushing and this waste mixture is transported for subsequent treatment and disposal in a covered convey without any nuisance this system is adopted universally in the world and is very useful in practice nowadays water carry system के अंदर हम क्या करते हैं जो वेस्ट के साथ हम sufficient quantity में water को add करते हैं अब जो वेस्ट का और water का mixture हो जाता है वो और एक उसको ट्रांस्पोर्ट किया जाता है हमारी treatment plant तक किसके तुरू जो हमारे सीवेज लाइन होती है उसको slope में बिचाया जाता है वह ठीक है gravity के अंदर हो काम करती है और water का pressure उसको लेगा जाता है वहां तक ठीक है और यह हमारा सारा system में जमीन सूपर निटा अंडर ग्राउंड होता है तो अगर वह अंडर ग्राउंड है तो कोई भी नुशेंस क्रेटर नहीं होगी ठीक है और इस system को पुरी दुनिया में adopted किया जा रहा है वही water carriage system के through तो ठीक है अब हम पढ़ेंगे इसके advantages के हैं वही water carriage system के और disadvantage तो first one है हमारे पास की जो advantage है बत्च उसको discuss करते हैं तेख भी सबसे पहले इसका use कहां पर होगा for constructed area this method is more suitable also there is no inconvenience to the traffic in this method only one civil line is laid which requires less space as compared to dry or conservation system देख भी जो भीडबाड इलाके हैं दिल्ली जैसे शहर या दिल्ली के इवन आज गल तो हर जहें population battery जो consistent भीडबाड के लाके हैं वहां बहुत जाद स्टेबल है क्यूंकि अगर open में रहेगा तो दिक्कत है क्यूंकि सारा काम का है जमीन के नीचे चला जाएक अंडर्ग्राउंड हो जेगा तो अंडर्ग्राउंड होने के बाद आपकी सटक बढ़न जाएगी तो आप ट्रैफिक भी वहां से इसली मूव कर सकता है इस सिस्टम के एक सीवर लाइन को नीचे जमीन के अंदर ले किया जाता है और यह कम एरिया लेती है एरिया तो क्या है सारा जमीन के नीचे कवर हो जाता है तो यह ज़्यादा बैनिफीशल है अगर हम कंपेर करें इसको ड्राइ सिस्टम से नेक्स्ट पवी इस मेठट इस पॉसिबर फोर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग एस बिल्डिंग कैन वी डिजाइन कॉम्पक्ट एज वन पोसिबल इए दिख्खो भी कहता है जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है वहां पे बहुत यूश्पल है यूँक्यों क्योंकि बट कैसा रहेगा कोंपाक्ट रहेगा एक सिंगल यूटी की तरह हमारा ही मेथड काम करेगा ठीक है तो डिजाइन रहेगा वह एक लिमिट में होना चाहिए नेक्स इसके अंदर no additional water is required as in conservative system in the system only normal water is sufficient कोई भी additional water हमें इसमें नहीं चाहिए जो हमें dry system में चाहिए था ठीक normal water supply भी sufficient होती है प्रोजेक्ट को पूरा करने के इसकाम को next in this system more quantity of the sewage is treated also self cleaning of the sewer is possible even at less gradient with velocity of more sewage इस system के अंदर के होता है जो quantity होती है हमारे sewage को treat करते है और कैसे होता है कोई भी effort लेका self cleaning sewer हमारो possible हो जाता है ठीक है इसको हम कैसे अचीव का सकते है हमारा gradient कम होगा velocity हमारे sewage की जादा होगी यानिकि slope में हमारे sewage line हमेशा बिछाई ज method of collection as the all sewage matter are collected and convey without employing the human agency so this method can be cannot be does not depend upon the human labor the human agency are used the human agency are used when sewage get choked देखो भई पूरा तरीके से hygiene method हा पूरा collection ही sewage के अंदर सारा और सारा कम underground हो रहा है underground हो रहा है human agency की भी कोई दिक्क देने बट human labor की हमें कब जूर पड़े कि जब हमारा यह sewer की हो जाता है चोक हो जाता है यानिकि जाम हो जाएगा next अभी sewage goes in sewage goes in the closed sewer so there is no nuisance in the atmosphere due to offensive matters and risk of the epidemic can be reduced देखो कहता है जो सारा sewage हो कहा जारे closed sewer के थरू जा रहा है और उसे क्या कोई भी क्या हमारे जमीन के नीचे अंडरग्राउंड बच्चो तो इससे क्या को कोई भी new sense create नहीं होगा हमारे atmosphere में और atmosphere हमारा साफ रहेगा तो इससे कोई किसी भी तरह का epidemic फैल लेगा खतरा क्या हो जेगा कम हो जेगा नेक्स अभी less land is required for disposal work as compared to dry or conservative system in which more land space is necessary देखो भी कम जेगा कि जुरू तो त्यवब्यसी बात उसमें open में होता है जमीन के नीचे हो रहा है तो हमें less space यहां पर चाहिए कि next system के अंदर to sewage use के जाता है sewage को भी हम इसमें use कर सकते हैं पर कब जब हमने उसको treat कर लिए यहननी कि हम अपना sewage को जब treat कर लेंगे हमारा water ascom के इसमें use कर सकते है वोर्टर हमारा बच्त्र यूश्च हो जाता है यह एक यह शन्पर पुसके लेम उसको युज कर सकते